सो हेलो एवरीवन गाइस यहाँ पे EQUITAS small finance bank के क्वार्टर फोर के RESULT आ चुके हैं और इस कंपनी ने Dividend भी अनाउंस किया है। सो बताती हूँ गाइस मैं। पहले देख लीजिए, यहाँ पर आप देखेंगे जो इनकी टोटल इनकम जनरेट हुई है, ये वन लाख से आप देखेंगे one lakh thirty nine thousand हुई है। काफ़ी ज़्यादा मतलब आप देखेंगे इंक्रीज हुई है। क्वार्टरली बेसिस में भी देख लीजिए one lakh twenty one thousand से हो गई है। One lakh thirty nine thousand increase हुई है क्वार्टरली बेसिस में भी और ईयरली बेसिस में भी। सो मैं आगे डायरेक्टली बात करती हूँ टोटल एक्सपेंडिचर की। सो गाइस खर्चे भी यहाँ पे बढ़ गए हैं सेवेंटी एट थाउज़ेंड से वन लाख हो गए हैं नाइन्टी थ्री थाउज़ेंड से वन लाख हो गए हैं। क्वार्टरली बेसिस में भी और ईयरली बेसिस में भी आप देखेंगे खर्चे यहाँ पर बढ़ गए हैं, इनकम भी बढ़ी है। सो डायरेक्टली बात करते हैं नेट प्रॉफिट की। आप देखेंगे इलेवन थाउज़ेंड से इनका प्रॉफिट जंप हुआ है, नाइनटीन थाउज़ेंड हो गया है ईयरली बेसिस में एंड क्वार्टरली बेसिस में आप देखेंगे सेवनटीन थाउज़ेंड से हो गया है नाइनटीन थाउज़ेंड। ओवरऑल प्रॉफिट यहाँ पे जंप हुआ है, सो काफ़ी अच्छे इनके RESULT रहे हैं। अर्निंग पर शेयर भी देख लीजिए, वन से हो गया है one point seven one and one point three eight से हो गया है one point seven one. Overall result इनके बढ़िया रहे हैं। और आप देखेंगे एनपीए है जो बैड लोन्स है, यहाँ पे बैड लोन्स में भी गिरावट हुई है, मतलब बैड लोन्स यहाँ कम हो रहा है, सो अच्छी बात है। फोर से ये टू परसेंट हो गया है, थ्री से ये टू परसेंट हो गया है क्वार्टरली बेसिस में और ईयरली बेसिस में। अच्छी बात है, यहाँ पे नेट एनपीए इनका कम हो रहा है। और देखिएगा इस कंपनी आपको वन रुपीज़ का Dividend दे रही है। सो इस शेयर को गाइज आप लोग होल्ड रखिए, क्योंकि यहाँ पे जो स्टॉप लॉस रहेगा सिक्सटी रुपीज़ के अराउंड इसका स्टॉप लॉस रहेगा और काफ़ी अच्छा टारगेट ये आपको मीडियम टर्म पर्सपेक्टिव से दिखा सकता है। मैक्सिमम यहाँ पे ninety eighty ninety five rupees तक गाइज, नाइन्टी फाइव रुपीज़ तक ये जा सकता है।